हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब अच्छे, स्वस्थ और मस्त होंगे और आप सबकी रेलवे परीक्षा की तैयारी बेहतरीन चल रही होगी। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम पढ़ेंगे रेलवे सामान्य विज्ञान का मॉडल सेट तीसरा पढ़ेंगे और ये दोस्तों MCQ model set तीसरा है, जिसमें दोस्तों हम कुल 40 प्रश्नों को जो है सम्मिलित किए हैं और ये 40 प्रश्न दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट है। परीक्षा के उद्देश्य से दोस्तों ये 40 प्रश्न बहुत ही उपयोगी हैं। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पे पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, हाइड्रोजन बम जो है किस अभिक्रिया पर आधारित होता है? हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन अभिक्रिया पर आधारित होता है। दूसरा प्रश्न है, परमाणु बम किस अभिक्रिया या पर आधारित होता है? परमाणु बम दोस्तों नाभिकीय विखंडन की अभिक्रिया पर आधारित होता है। तीसरा प्रश्न है, रडार के आविष्कारक कौन है? रडार के आविष्कारक अल्बर्ट टेलर हैं। अगला प्रश्न है, न्यूट्रिनो की खोज किसने किया था? न्यूट्रिनो की खोज पाउली ने किया था। प्रश्न नंबर पांचवा देखते हैं, आवर्त के नियम की खोज किसने किया था? आवर्त के नियम की खोज मेंडलीफ ने किया था। प्रश्न नंबर छठवां है दोस्तों, प्रथम नाभिकीय रिएक्टर जो है किसके निर्देशन में बनाया गया था? प्रथम नाभिकीय रिएक्टर जो है एनरिको फर्मी के निर्देशन में बनाया गया था। प्रश्न नंबर सातवां है, प्रथम हाइड्रोजन बम कब बनाया गया था? तो पहला हाइड्रोजन बम दोस्तों 1952 में बनाया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रोटॉन किस प्रकार का कण होता है? प्रोटॉन दोस्तों धन आवेशित जो है कण होता है। प्रश्न नंबर नौवां है, इलेक्ट्रॉन किस प्रकार का कण होता है? इलेक्ट्रॉन जो है वह ऋण आवेशित कण होता है। प्रश्न नंबर 10वां देखते हैं, न्यूट्रॉन किस प्रकार का कण होता है? न्यूट्रॉन दोस्तों आवेशहीन जो है कण है। प्रश्न नंबर 11 है, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था? परमाणु बम का आविष्कार ऑटो हान ने किया था। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 12 है, प्रथम परमाणु बम जो है कब बनाया गया था? 1945 में प्रथम परमाणु बम बनाया गया था। इलेक्ट्रॉन की खोज जो है किसने किया था? इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने किया था। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रोटॉन की खोज किसने किया था? प्रोटॉन की खोज जो है रदरफोर्ड ने प्रोटॉन की खोज किया था। प्रश्न नंबर 16 देखते हैं, प्रश्न नंबर यहाँ पे दोस्तों 15 है, न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था? न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने किया था। प्रश्न नंबर 16 है, पोलियो के टीके का खोज जो है किसने किया था? पोलियो के टीके की खोज जो है जॉन ई सॉल्क ने किया था। प्रश्न नंबर 17 है, डायनामाइट के आविष्कारक कौन थे? डायनामाइट का आविष्कारक अल्फ्रेड नोबेल थे। प्रश्न नंबर 18 है, पॉजिट्रॉन की खोज जो है किसने किया था? पॉजिट्रॉन की खोज जो है एंडरसन ने किया था। प्रश्न नंबर 19 है, निम्नलिखित में से किसकी बेधन क्षमता सबसे अधिक होती है? तो दोस्तों गामा किरणों की जो बेधन क्षमता होती है वो सबसे ज़्यादा होती है। प्रश्न नंबर 20 है, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? टेलीफोन का आविष्कार अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने किया था।
प्रश्न नंबर 21 है, सोलर सिस्टम को किसने खोजा था? सोलर सिस्टम को दोस्तों कॉपरनिकस ने खोजा था। प्रश्न नंबर 22 देखते हैं दोस्तों, नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या होता है? तो दोस्तों नाभिकीय विखंडन ट्रिगर जो होता है वो न्यूट्रॉन होता है। अगला प्रश्न है, क्वांटम सिद्धांत जो है किसने दिया था? क्वांटम सिद्धांत मैक्स प्लांक ने दिया था। प्रश्न नंबर 24 है, रेडियोधर्मिता का आविष्कार किसने किया था? रेडियोधर्मिता का आविष्कार हेनरी बैकुलर ने किया था। प्रश्न नंबर 25 देखते हैं दोस्तों, प्रसिद्ध बिग बैंग थ्योरी किस मुख्य सिद्धांत पर आधारित है? डॉपलर प्रभाव पर आधारित है। प्रश्न नंबर 26 देखते हैं, इनमें से कौन सूक्ष्म तत्व है? तो दोस्तों हाइड्रोजन जो है यह एक सूक्ष्म तत्व है। प्रश्न नंबर 27 देखते हैं, भारत का पहला परमाणु रिएक्टर किस नाम से जाना जाता है? तो भारत का पहला परमाणु रिएक्टर अप्सरा के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण जो है किसने किया था? तो दोस्तों इलेक्ट्रॉन के आवेश का निर्धारण मिलिकॉन ने किया था। प्रश्न नंबर 29 है, परमाणु में स्थित सबसे हल्का कण कौन सा होता है? इलेक्ट्रॉन जो है सबसे हल्का कण होता है। प्रश्न नंबर 30 है, लकड़ी की आयु ज्ञात करने में सहायक होता है। लकड़ी की आयु ज्ञात करने में कार्बन 14 जो है सहायक होती है। प्रश्न नंबर 38 है, पॉजिट्रॉन जो है किसका प्रतिकण होता है? पॉजिट्रॉन दोस्तों इलेक्ट्रॉन का ये जो है प्रतिकण होता है। प्रश्न नंबर 32 है, पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है। पृथ्वी की आयु का आकलन यूरेनियम डेटिंग से किया जाता है। प्रश्न नंबर 33 है, गामा किरण की खोज किसने किया था? गामा किरण की खोज जो है विलार्ड ने किया था। प्रश्न नंबर 34 देखते हैं दोस्तों, जीवाश्म की आयु का निर्धारण किसके द्वारा होता है? जीवाश्मों की आयु का निर्धारण जो है रेडियो कार्बन डेटिंग से किया जाता है। अगला प्रश्न है, पोलोनियम की खोज किसने किया था? पोलोनियम की खोज मेरी क्यूरी ने किया था। अक्रिय गैसों की खोज करने का श्रेय किसे प्राप्त है? अक्रिय गैसों की खोज जो है रेमजे ने किया था। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 37 है, डायनामाइट बनाने में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? डायनामाइट बनाने में नाइट्रोग्लिसरीन गैस का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न नंबर 38 है, हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया था? हाइड्रोजन बम जो है दोस्तों सैमुअल कोहेन ने जो है विकसित किया था। अगला प्रश्न है, परमाणु बम का आविष्कार जो है किसने किया था? परमाणु बम का आविष्कार दोस्तों जे रॉबर्ट ओपेनहीमर ने किया था। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।